जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? यह बताने के लिए कमेंट में जय माता दी ज़रूर लिखें। दोस्तों, आज का मेरा यह वीडियो प्रेगनेंसी स्पेशल चंद्र ग्रहण से रिलेटेड वीडियो है और साथ में मैं आपको बताऊंगी कि क्या प्रेग्नेंट महिला के हस्बैंड को भी सावधानियां बरतनी होगी या नहीं, क्योंकि बहुत लोगों का सवाल आता है, क्वेश्चन आता है कमेंट बॉक्स में कि मैम सिर्फ प्रेग्नेंट लेडी को सारी सावधानियां बरतनी होती है या उसके हस्बैंड को भी। तो मैं उसका सही सही जवाब दूंगी कि किसको बरतनी है किसको नहीं। दोस्तों, आपको पता होगा कि 5 जुलाई को चंद्रग्रहण लगने जा रहा है और आपको ये भी पता होगा कि एक महीने के अंदर 3 ग्रहण लग रहा है, जिसमें 2 ग्रहण लग चुका है और एक ग्रहण लगने वाला है 5 जुलाई को। यह ग्रहण प्रेग्नेंट महिला के लिए कितना दिक्कत भरा होगा, क्या-क्या समस्या हो सकती है, गर्भवती महिला को क्या-क्या करना चाहिए इस ग्रहण के प्रभाव से बचने के लिए, इस ग्रहण की क्या विशेषता है, इस ग्रहण का टाइम क्या है, इसका Sutak क्या है और यह ग्रहण कितना मुश्किल भरा होगा खासकर गर्भवती महिलाओं के लिए। तो दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लें, ताकि मैं इसी तरह के ग्रहण से रिलेटेड वीडियो लेकर आती रहूं। दोस्तों, पहले जान लेते हैं 5 जुलाई का चंद्रग्रहण लगने का समय क्या होगा। उपछाया से पहला स्पर्श सुबह आठ बज के अड़तीस मिनट पर होगा। परम ग्रास सुबह नौ बज के उनसठ मिनट पे होगा। उपछाया से अंतिम स्पर्श ग्यारह बज के इक्कीस मिनट पे सुबह होगा और ग्रहण की कुल अवधि दो घंटे तैंतालीस मिनट चौबीस सेकंड की होगी। इस ग्रहण का कोई भी Sutak नहीं लगेगा। पूजा पाठ और मंदिर के कपाट भी खुले रहेंगे, लेकिन प्रेग्नेंट महिला को संयम बरतने की सलाह जरूर दूंगी, क्योंकि ग्रहण चंद्रमा में लग रहा है और चंद्रमा हमारा तो एक ही है। दोस्तों, यह 5 जुलाई वाला ग्रहण ग्रहण की संज्ञा में नहीं आता है, क्योंकि चंद्रमा का कोई भी भाग कटेगा नहीं, चंद्रमा गोल ही रहेगा, बस चंद्रमा केवल धुंधला दिखेगा। सिर्फ चंद्रमा में एक छाया दिखेगी जिसको उपछाया चंद्रग्रहण बोलते हैं। और उपछाया चंद्रग्रहण नुकसानदेह नहीं होता है, लेकिन 5 जुलाई का चंद्रग्रहण नुकसानदेह हो सकता है दोस्तों, क्योंकि यह संयोग है कि एक महीने में 3 ग्रहण लगना और यह शुभ नहीं माना जाता है, इसलिए प्रेग्नेंट महिला को अपना खास ध्यान रखना होगा। प्रेग्नेंट महिला को ग्रहण के दौरान घर से बाहर नहीं निकलना होगा। उस समय प्रेग्नेंट महिला को खाना नहीं बनाना चाहिए और खाना भी नहीं खाना चाहिए। पहले से बना हुआ भोजन भी नहीं घर में रखना चाहिए। ग्रहण के दौरान सिलाई, कटाई, बुनाई आदि कोई भी नुकीली चीज़ों का इस्तेमाल नहीं करना होगा।
खिड़कियों को मोटी पर्दों से ढक देना होगा ताकि ग्रहण की कोई भी किरण घर में प्रवेश न कर सके। तुलसी पत्ता खाने में डालकर रखना चाहिए। ग्रहण के दौरान वही खाना गर्भवती महिलाओं को खाना चाहिए अगर जरूरी पड़ी तो। ग्रहण काल में स्नान नहीं करना है। ग्रहण समाप्ति के बाद स्नान जरूर करना है। ग्रहण के दौरान अनजानी शक्तियाँ प्रभावी हो जाती है, तो बेहतर होगा कि ग्रहण के दौरान किसी भी सुनसान या श्मशान जैसी जगहों में जाने से बचें। दोस्तों, प्रेग्नेंट महिला के हस्बैंड इवन घर के पूरे परिवार को भी ग्रहण के सारे नियम पालन करना जरूरी होता है। दोस्तों, ग्रहण क्यों नुकसानदेह होता है? ग्रहण काल में प्रकृति में कई तरह की अशुद्ध और हानिकारक किरणों का प्रभाव रहता है, जिसका सीधा असर प्रेग्नेंट महिला पे पड़ता है, क्योंकि प्रेग्नेंट महिला काफ़ी कमज़ोर होती है, जिसके कारण उनको जल्दी तबीयत खराब होने का डर बना रहता है। अगर प्रेग्नेंट महिला कोई मेडिसिन ले रही है तो ग्रहण के दौरान पहले से ही पीने के पानी में तुलसी का पत्ता डालकर रख ले और वही पानी से मेडिसिन ले सकती है। आप कभी भी ऐसा ना करें कि ग्रहण के दौरान अगर आपको प्यास लगी हुई है और आप ग्रहण ख़त्म होने का वेट कर रही हो, इससे आपको डिहाइड्रेशन का प्रॉब्लम हो सकता है। इसलिए आप ऐसा गलती ना करें। जब भी आपको प्यास लगे आप तुलसी पत्ता डाला हुआ पानी पी सकती हैं। ऐसे भी पता है कि यह ग्रहण कमज़ोर है, यह ग्रहण की संज्ञा में नहीं आता है, लेकिन फिर भी एक महीने के अंदर तीन ग्रहण लगना शुभ नहीं माना जाता है, इसलिए आप अपना ध्यान जरूर रखें। आशा करती हूँ कि आज की मेरी यह वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। तो आप मेरे इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के बीच ज़रूर शेयर करें और मेरे इस चैनल gharelu khabar को सब्सक्राइब ज़रूर करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक्स।